हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दो शेयर्स के बारे में। एक है यस बैंक तो दूसरा है जेपी पावर। दोनों ही स्टॉक के लिए बहुत बड़ी अपडेट्स निकल के आ रही है जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। स्पेशली अगर हम यहाँ पे बात करें यस बैंक के लिए दो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट्स निकल के आ रही हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और यहाँ पे फाइनली एआरसी की भी आपको एक डेट देखने को मिल रही है, जिस डेट तक आपको यहाँ पे हो सकता है कि एआरसी बनते हुए नज़र आ जाएगी। और यहाँ पे अगर हम जेपी पावर के बारे में बात करें तो आज गिरावट हुई है, लेकिन उससे पहले अगर हम देखें तो बहुत बड़ी डील आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिल रही है। तो अब इस स्टॉक में आपको क्या करना चाहिए, बने रहना चाहिए और बाइंग करनी चाहिए या फिर एग्जिट करने देना चाहिए, इन सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे ओवरऑल मार्केट सिनेरियो के बारे में एक बारी नजर डाल लें तो सेंसेक्स आज 85 प्लस पॉइंट के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिला। निफ्टी 50 में करीबन 45 पॉइंट्स के साथ अपसाइड मूवमेंट, निफ्टी बैंक में करीबन 250 से ज़्यादा पॉइंट्स के साथ गिरावट और निफ्टी मिड कैप में अगर आप देखोगे 205 पॉइंट्स के साथ अपसाइड मूवमेंट। तो ओवरऑल सिनेरियो काफ़ी ज़्यादा ठीक था, लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें जो निफ्टी बैंक में गिरावट हुई है उसमें बहुत सारी बैंक्स ऐसी थी जिसने आज अच्छा परफॉर्म किया। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होगे Bandhan bank, Federal bank, AU small finance bank, IDFC bank, PNB, SBI, ICICI bank, ये कुछ ऐसी बैंक थी जिसने आज अच्छा परफॉर्म किया निफ्टी बैंक में गिरावट होने के बावजूद भी। तो ये कुछ सिनेरियोज थे। तो अब हम यहाँ पे डायरेक्टली बात कर लेते हैं यस बैंक के बारे में। निफ्टी बैंक में गिरावट थी, यस बैंक में आज उछाल था, करीबन 1.82% का उछाल, चौदह रुपये पर फाइनली आप इसकी जो क्लोजिंग है वो आज देखने को मिली है। तो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा सही सीन रहा है आज का यस बैंक के लिए अगर हम यहाँ पे देखें तो, क्योंकि अगर आप देखोगे तो जैसे ही इसमें दो तीन बड़े मूवमेंट्स आए थे उसके बाद फाइनली इसमें फिर से गिरावट देखने को मिली थी और शेयर जो है वो तेरह रुपये के लेवल पे फिर से आ गया था। तो अब यहाँ पे आज की जो क्लोजिंग देखने को मिली है वो आपको करीबन 1.82% पे देखने को मिली है और चौदह रुपये पर आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। प्लस अगर आप यहाँ पे देखोगे तो करीबन 30% की डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिली है और जो वॉल्यूम है वो हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा हाई नज़र आया है। तो डेफिनेटली ये सारा सिनेरियो रहा यस बैंक का। अब एक एक करके अपडेट्स पर हम यहाँ पे नज़र डाल लेते हैं और यहाँ पे आगे क्या सिनेरियो हो सकता है उस पर भी नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे why Yes Bank is seeking a 12,000 crore investment in its ARC। यानी कि अब यहाँ पे अगर आप देखो तो यस बैंक जो है वो अपने एआरसी में करीबन 12,000 करोड़ के आसपास की जो इन्वेस्टमेंट है वो देख रहा है। पूरी न्यूज़ पर अगर हम यहाँ पे नज़र डालें तो the private sector lender also wants the right to appoint the chairman and the key manager across the department of the proposed ARC in which it will hold a 20% stake.
यानी कि आपको पता ही है कि एआरसी बनने वाली है। यहाँ पे मैं आपको डेट भी बताने वाला हूँ कि कौन सी डेट को बनने वाली है। उससे पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो करीबन यहाँ से अगर आप देखोगे तो इन्होंने बोला है कि करीबन बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट ये एआरसी से सीख कर रहे हैं। प्लस इन्होंने ये बोला है जो भी एआरसी बनेगी उसमें जो येस बैंक की होल्डिंग रहेगी वो करीबन 20 परसेंट की रहेगी, ये आपको ऑलरेडी पता है। यानी कि येस बैंक जो है वो माइनर स्टेक होल्डर रहेगा। उसमें अगर आप देखोगे तो येस बैंक यहाँ से जो right to appoint the chairman और की मैनेजर चाहता है, यानी कि एआरसी में वो अपनी पूरी तरीके राइट्स चाहता है कि वो यहाँ पे चेयरमैन भी वही अपॉइंट करेंगे और जो भी मैनेजर्स हैं वो भी येस बैंक ही अपॉइंट्स करेंगे। तो ये कुछ यहाँ से आस्किंग है। बाकी अगर आप देखो the private sector lender which plans to transfer NPAs of close to 54,000 crore to ARC by the end of the current fiscal is seeking bid anywhere between 10,000 to 12,000 crore. यानी कि अगर आप देखोगे एआरसी बन जाती है तो यहाँ पे करीबन 54,000 जो आपको करोड़ के आसपास का अमाउंट देखने को मिल रहा है वो आपको ट्रांसफर होते हुए नजर आएगा और जो एनपीएस है वो बिल्कुल जीरो होते हुए नजर आएंगे। आगे अगर हम यहाँ पे पूरी जो डिटेल है उस पर देखें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है the bank has sought binding bids by twenty fifth January from private equity investors. यानी कि जो डेट निकल के आ रही है वो 25 जनवरी निकल के आ रही है। उस आपको डेट तक जो भी बिडिंग्स है वो कंप्लीट होते हुए नजर आ जाएंगी और फाइनली कंपनी का नाम भी आपको देखने को मिल जाएगा कि किस कंपनी के साथ आपको यहाँ पे जो एआरसी है वो बनते हुए देखने को मिलेगी। डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो 25 जनवरी बहुत ज़्यादा इनके लिए एक मेजर डेट साबित हो सकती है। बाकी मैंने एक डेट और आपको बताई है जो कि 22 जनवरी है, जो कि आपको सैटरडे का दिन निकल के आता है। उस दिन आपको Q3 के रिजल्ट्स देखने को मिलने वाले हैं येस बैंक के। तो ये जो दो डेट्स हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। एक टाइप से इसका फ्यूचर डिसाइड हो सकता है इन दोनों डेट पर, और यहाँ पे आपके लिए भी बहुत ज़्यादा ये मेजर डेट्स निकल के आती हैं। तो यहाँ पे सिनेरियो कुछ यह है। अब हम बात कर लेते हैं जेपी पावर के बारे में। जेपी पावर में अगर आज आप यहाँ पे देखोगे तो 5.80 के आसपास की गिरावट, नौ रुपये पिचहत्तर पैसे पर इसकी क्लोजिंग। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे जिस अकॉर्डिंग इसमें मूवमेंट देखने को मिल रहा था वो एक ना एक टाइम पे आके थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन तो देखने को मिलेगा ही। और मैंने आपको बताया भी था कि जो इसकी बुक वैल्यू है यानी कि करीबन साढ़े पंद्रह के आसपास शेयर उस वैल्यू तक जाएगा ही जाएगा, क्योंकि वो इसकी रियल वैल्यू होती है। आपको इसमें बीच में करेक्शंस कंसोलिडेशंस भी देखने को मिलेंगे, लेकिन एक जो टारगेट आप लेके चल सकते हो शॉर्ट टर्म का वो पंद्रह रुपये के आसपास का लेके चल सकते हो। तो आज तो यहाँ पे गिरावट है, लेकिन कल इसमें बहुत भयंकर डील्स देखने को मिली है जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ।
यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि जो बड़े बड़े अमाउंट्स हैं जिसको हाईलाइट किया हुआ है वो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। दो फिगर्स आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, एक फिगर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यानी कि अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको बहुत बड़ी बड़ी डील्स देखने को मिली हैं और जो शेयर है उसमें दबाकर माल उठाया जा रहा है। तो यानी कि अगर आप देखो तो जेपी पावर एक ऐसा स्टॉक बनते हुए जा रहा है जिसमें वॉल्यूम बहुत ज़्यादा अमाउंट में देखने को मिल रही है, करीबन बहुत ज़्यादा करोड़ में देखने को मिल रही है। आगे अगर हम यहाँ पे देखो तो एक और डील आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है जो कि बहुत ज़्यादा अमाउंट देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक में माल बहुत ज़्यादा उठाया जा रहा है। लेकिन मैं आपको एक ओपिनियन यहाँ पे दे सकता हूँ कि थोड़ी सी कॉशियस बाइंग करके ही चलिए, एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करके चलिए इस पर्टिकुलर स्टॉक में। और जो टारगेट मैंने आपको बताया है कि करीबन साढ़े पंद्रह के आसपास का जो टारगेट निकल के आता है वो ये शेयर अचीव करेगा ही करेगा। लेकिन हो सकता है उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन उस टारगेट के लिए आप यहाँ से इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म के लिए आपको इसके फाइनेंशियल्स थोड़े से ज़्यादा एक्सप्लेन करने पड़ेंगे, रीड करने पड़ेंगे, उसके बाद ही आप इसमें लॉन्ग टर्म का विजन लेके चलो। लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए टारगेट मैंने आपको बताया है और यहाँ पे आपको थोड़े बहुत करेक्शंस जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि जब भी स्टॉक में बहुत ज़्यादा उछाल आता है आरएसआई आपको अपसाइड मूवमेंट में देखने को मिलता है और वहाँ से अगर आप देखोगे तो थोड़ा बहुत करेक्शन तो बहुत ज़्यादा माइनस आ सकता है। तो इन सारी चीज़ों को आप कंसीडर करके चलो और इसमें इन्वेस्टमेंट आप करके चल सकते हो। बाकी अपनी फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस करें और अपनी रिसर्च भी जरूर करें किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले। I hope आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।